हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे क्विक स्टडी चैनल पर, जिसमें मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ राजस्थान पशु परिचर भर्ती का पार्ट बी, जिसमें हम बात कर रहे हैं पशुपालन विज्ञान के बारे में, जिसमें आपको टॉप क्वेश्चन सीरीज के माध्यम से ये पार्ट कंप्लीट करवाने वाला हूँ। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलिए। आप इस वीडियो को आपको आपके फ्रेंड्स को शेयर करिए, जिससे आपके फ्रेंड भी पशु परिचर तैयारी का आकलन, अपनी पशु परिचर तैयारी का आकलन काफ़ी शानदार तरीके से अपलोड की गई टॉप क्वेश्चन सीरीज़ के माध्यम से कर पाए। ये टॉप क्वेश्चन सीरीज़ आपके एग्जाम लेवल को ध्यान में रखकर बनाई गई है, साथ ही साथ इनसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा रहने वाली है। तो स्टूडेंट, मैं आपको बता दूं, जो पशु परिचर भर्ती का अब तक जो पार्ट बी है, हमने उसके ग्यारह क्लासेज कंप्लीट कर ली है। आज हमारी 12 क्लास यानी कि बारहवीं क्लास होने वाली है। तो आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन होने वाला है क्वेश्चन नंबर वन, सूरती कौन से पशु की नस्ल है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए गाय, ऑप्शन बी भैंस, ऑप्शन सी है भेड़, ऑप्शन डी है बकरी। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में सही आंसर है ऑप्शन बी, जो सूरती है वह पशु भैंस की नस्ल है। साथ ही साथ मैं आपको ये बता देता हूँ जो गाय की नस्लें होती है वो कौन कौन सी होती है। गाय की नस्लें गिर होती है, थार पारकर होती है, राठी होती है, नागौरी होती है और कांकरेज होती है। साथ ही साथ मैं आपको भैंस की भी बता देता हूँ कौन कौन सी नस्लें है। भैंस की एक तो सूरती नस्ल हो गई जो हमारा क्वेश्चन है, उसके साथ साथ मुर्रा होती है, उसके साथ साथ रावी होती है, उसके साथ साथ भदावरी होती है और मेहसाणा होती है। जो भेड़ है उसकी नस्लें होती है मगरा, चोखला, मेरिनो, कराकुल, लोही, कोरी, डेल। और जो बकरी है उसकी नस्लें होती है जमुनापुरी, बीटल, पश्मीना, बारबरी, मालाबरी। तो चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन होने वाला है क्वेश्चन नंबर टू। अगर आपको इन क्वेश्चंस के आंसर पता है तो आप भी कमेंट के माध्यम से इनका जवाब दे सकते हैं। हमारा सेकंड क्वेश्चन है, कौन सी भैंस के सींग छोटे व जलेबी के आकार के मुड़े हुए होते हैं? जलेबी के आकार के मुड़े हुए सींग कौन सी भैंस के होते हैं? तो हमारे ऑप्शन है option A Surti, option B Jafarabadi, option C है मुर्रा, ऑप्शन डी है नीली रावी। क्वेश्चन नंबर टू में सही आंसर है ऑप्शन सी मुर्रा। जो मुर्रा भैंस होती है उसके सींग छोटे और जलेबी के आकार के मुड़े हुए होते हैं। और मैं आपको बता दूं मुर्रा भैंस को खूंडी भैंस भी कहा जाता है। और जो इसका जो उत्पत्ति स्थान है वह पश्चिमी उत्तर प्रदेश, दिल्ली और हरियाणा एवं पंजाब है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं इस भैंस का जो ललाट होता है वह विस्तृत होता है, सींग छोटे और जलेबी आकार के मुड़े हुए होते हैं और इसका चेहरा पतला होता है, आंखें चमकीली होती हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन होने वाला है क्वेश्चन नंबर थ्री, मेवात नस्ल के गोवंश भैंस व बकरी राजस्थान के किन जिलों में पाई जाती है? तो हमारे ऑप्शन है option A Bundi Kota Baran, option B Dungarpur Banswara Pratapgarh, option C Alwar Bharatpur Dholpur, option D है Ajmer Tonk Bhilwara. Question number three में सही आंसर है ऑप्शन सी, जो मेवात नस्ल की फसल है वह अलवर भरतपुर और धौलपुर में पाई जाती है। मैं आपको बता दूं जो अलवर और भरतपुर है प्राचीन काल में इन्हें मेवात क्षेत्र के नाम से जाना जाता था। और साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं जो जो बकरी है वह भी राजस्थान के अलवर और भरतपुर धौलपुर जिलों में पाई जाती है। तो आपको मैंने जो मेवात नस्ल में जो गोवंश गाय भैंस और बकरी तीनों के जिले बता दिए हैं, अलवर भरतपुर धौलपुर। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, बकरी की किस नस्ल को दूध की रानी के नाम से जाना जाता है? तो हमारे ऑप्शन है option A Nubian, option B Saanen, option C Angora, option D है अल्पाइन। क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर है ऑप्शन ए न्यूबियन। न्यूबियन जो बकरी की नस्ल है इसे दूध की रानी के नाम से जाना जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, थार पारकर गाय की नस्ल राजस्थान के किन जि, किस जिले में पाई जाती है? हमारे ऑप्शन है option A Jaisalmer, option B Barmer, option C Jodhpur, option D है उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर फाइव में सही आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। थार पारकर जो नस्ल है गाय की वह जैसलमेर, बाड़मेर और जोधपुर तीनों जिलों में पाई जाती है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, गाय की दुधारू नस्ल नहीं है। कौन सी गाय की दुधारू नस्ल नहीं है? तो हमारे ऑप्शन है option A Sahiwal, option B Sindhi, option C Deoni, option D है हरियाणा। क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर है ऑप्शन डी, जो कि हरियाणा नस्ल है ये गाय की दुधारू नस्ल नहीं है, जबकि साहिवाल, सिंधी और देवनी है ये गाय की दुधारू नस्लों में आती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। निम्न में से कौन सी गाय की संकर नस्ल है? तो हमारे ऑप्शन है option A Jersey, option B brown Swiss, option C Karan Swiss, option D है होलिस्टिन। क्वेश्चन नंबर सेवन में सही आंसर है ऑप्शन सी करंट स्विच, जो कि गाय की एक संकर नस्ल है। और मैं आपको बता दूं जो करंट स्विच है ये किन दो के संकरण के मध्य होने के कारण ये नस्ल उत्पन्न हुई है? तो ये भारतीय जो साहिवाल गाय है और अमेरिका का जो ब्राउन स्विस नस्ल का जो नर सांड है उसके हिमिकर से उत्पन्न हुई है और इसको जो विकसित किया गया है वो करनाल के अंदर विकसित किया गया है।
और ये नस्ल अब हरियाणा में कई स्थानों पर भी पाली जाने लगी है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, अल्पाइन प्रजाति है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए बकरी, ऑप्शन बी भेड़, ऑप्शन सी गाय की, ऑप्शन डी है मुर्गी की। क्वेश्चन नंबर एट में सही आंसर है ऑप्शन ए बकरी की। जो अल्पाइन प्रजाति है यह बकरी की नस्ल है। साथ ही साथ बकरी की अल्पाइन के साथ साथ एक जमुनापुरी नस्ल भी होती है, भेड़ की चोकला और मेरीनो होती है, गाय की साहिवाल और राठी होती है, और जो मुर्गी है इसकी होती है गिनार का। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, राठी गाय के दूध में वसा की प्रतिशत मात्रा होती है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए चार पॉइंट पाँच प्रतिशत, ऑप्शन बी पाँच पॉइंट आठ प्रतिशत, ऑप्शन सी दो पॉइंट तीन प्रतिशत, ऑप्शन डी है दस प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर नाइन में सही आंसर है ऑप्शन ए चार पॉइंट पाँच प्रतिशत, जो कि गाय के दूध में वसा की मात्रा होती है। और मैं आपको बता दूं जो राठी गाय है उसका जो प्रति ब्यात दूध है वह बारह सौ से पंद्रह सौ प्रति ब्यात होता है। और तथा इसके जो बैल होते हैं वह खेती के काम में आते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है question number ten. Question number ten है छापर का संबंध है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए भेड़ की नस्ल, ऑप्शन बी पशुओं का रोग, ऑप्शन सी पशुओं का चारा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर टेन में सही आंसर है ऑप्शन ए छापर एक भेड़ की नस्ल है। और जो छापर भेड़ की नस्ल है यह मूल रूप से राजस्थान के शेखावटी क्षेत्र के अंदर पाई जाती है। मैं आपको ये बता देता हूँ शेखावटी क्षेत्र में कौन कौन से जिले आते हैं। तो इसके अंदर चूरू आता है, झुंझुनू आता है, सीकर आता है, नागौर आता है, जोधपुर आदि जो रेगिस्तानी भाग है जोधपुर के वो भी आते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, एक गाय का रंग काला और सफ़ेद है। गाय का रंग तो काला और सफ़ेद है तथा पूंछ का गुच्छा सफ़ेद है, तो वह गाय की नस्ल कौन सी है? तो हमारे ऑप्शन है option A Holstein Friesian, option B Ayrshire, option C Red Bane, option D Brown Swiss. Question number eleven में सही आंसर है ऑप्शन ए होलस्टीन फ्रीजियन, जो कि जिसकी गाय का रंग गाय का रंग तो काला और सफ़ेद होता है, मूंछों का गुच्छा इसका सफ़ेद रंग का होता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं इस जो होलस्टीन फ्रीजियन है उसकी ये स्टूडेंट ये होलस्टीन फ्रीजियन है, जै की जगह ये है, ये होलस्टीन फ्रीजियन है। तो मैं आपको बता दूं इसका शरीर होता है वह बड़ा होता है, कुबड़ से रहित होता है, चेहरा भी बड़ा होता है, सींग छोटे छोटे होते हैं या सींग होते भी नहीं है। सिर का जो ऊपरी भाग होता है वह उभरा हुआ होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्न में से कौन गाय की दुधारू प्रजाति नहीं है? तो हमारे ऑप्शन है option A Sahiwal, option B Sindhi, option C Nagauri, option D है गिर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में सही आंसर है ऑप्शन सी नागौरी। नागौरी जो गाय की दुधारू प्रजाति नहीं है, बाकी साहिवाल, सिंधी और गिर जो कि गाय की दुधारू फसल है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो नागौरी है ये दुकाजी प्रजाति की गाय की नस्ल है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, भारत में बकरी कितनी नस्लें उपलब्ध है? जो भारत में बकरी की नस्लें हैं वो कितनी नस्लें उपलब्ध हैं? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए दस, ऑप्शन बी पंद्रह, ऑप्शन सी बीस, ऑप्शन डी है चालीस। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में सही आंसर है ऑप्शन सी, भारत के अंदर बकरी की बीस नस्लें उपलब्ध है। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं जिनमें से मुख्य कौन कौन सी है, तो उनमें से मुख्य है एक तो जमुनापुरी, एक है बीटल, एक है टोगनबर्ग, एक है सिरोही नाल, एक है जखराना, एक है झालावाड़ी आदि ये नस्लें हैं जो भारत की मुख्य नस्लों के रूप में जानी जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भेड़ की मेरिनो नस्ल का उत्पत्ति स्थान है। तो हमारे ऑप्शन है option A France, option B Spain, option D Germany, sorry option C Germany, option D है भारत। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में सही आंसर है ऑप्शन बी, जो भेड़ की मेरिनो नस्ल है उसका उत्पत्ति स्थान है वह स्पेन के अंदर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, बारबरी व टोगनबर्ग प्रजाति है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए बकरी, ऑप्शन बी भैंस, ऑप्शन सी गाय, ऑप्शन डी है भेड़। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में सही आंसर है ऑप्शन ए बारबरी और टोगनबर्ग है वह बकरी की प्रजातियां हैं। साथ ही साथ मैं आपको जो भैंस है उसकी प्रजाति बता देता हूँ। ये मुर्रा, सूरती, रावी, भदावरी और मेहसाणा जो भैंस की नस्लें होती हैं। और जो गाय की होती है वह गिरोह होती है, थार पारकर होती है, राठी होती है, नागौरी होती है, जिनमें नागौरी दीकाजी नस्ल है और ये दुधारू नस्ल नहीं होती है। और जो भेड़ है, भेड़ की नस्लें, जो भेड़ की जो नस्लें होती है मगरा होती है, चोकला होती है, मेरिनो होती है, कराकुल होती है। तो चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि आपके फ्रेंड्स भी टॉप क्वेश्चन सीरीज के माध्यम से अपनी पशु परिचर तैयारी का आकलन काफ़ी शानदार तरीके से कर पाए। थार पारकर गाय की प्रजाति है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए दुधारू नस्ल, ऑप्शन बी कामकाजी नस्ल, ऑप्शन सी दुखाजी नस्ल, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में सही आंसर है ऑप्शन सी दुखाजी नस्ल, जो कि थार पारकर गाय की प्रजाति है, ये दुखाजी नस्ल है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो दुधारू नस्ल होती है वह साहिवाल होती है और जो कामकाजी नस्ल होती है वह नागौरी होती है। तो चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, भेड़ की मारवाड़ी नस्ल राजस्थान के किस जिले में मुख्यतः पाई जाती है? तो हमारे ऑप्शन है option A Pali, option B Jodhpur, option C Nagaur, option D उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में सही आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। भेड़ की जो मारवाड़ी नस्ल है वह पाली, जोधपुर, नागौर के अंदर पाई जाती है।
और साथ ही साथ इन जिलों के अलावा इन जिलों से जो लगती हुई सीमा वाले ज़िले हैं, जैसे कि अजमेर, भीलवाड़ा, उदयपुर, बाड़मेर के जो सीमांत क्षेत्र है, वहाँ पर भी भेड़ की मारवाड़ी नस्ल पाई जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन होने वाला है क्वेश्चन नंबर एटीन, पशुओं के शरीर का भार निर्भर करता है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए लंबाई, ऑप्शन बी हथघेरा, ऑप्शन सी उदय घेरा, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर एटीन में सही आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। जो पशुओं की लंबाई का सॉरी जो पशुओं के शरीर का भार है वह लंबाई पर भी निर्भर करता है, हथ घेरा पर भी निर्भर करता है और उदय घेरा पर भी निर्भर करता है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इन्हीं सभी लंबाई के आधार पर शरीर का भार ज्ञात करने के भी सूत्र बनाए जाए गए सॉरी शरीर का भार ज्ञात करने के लिए भी सूत्र बनाए गए हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन होने वाला है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, दुधारू गाय की नस्ल है। तो हमारे ऑप्शन है option A Gir, option B Deoni, option C Rathi, option D उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में सही आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। जो दुधारू गाय की नस्ल है वह गिर भी है, देवनी भी है, राठी भी है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो दुधारू गाय की और नस्लें हैं वह साहिवाल है, सिंधी है। और जो दीकाजी नस्लें होती हैं उनके अंदर थार पारकर, कांकरेज, हरियाणा, अंगोल, डांगी, पन, पग्गानूर, देवली, मेवाती, गाल, लाभ, श्री, राठी, करसनघाटी, निमाड़ी आती है। और जो भारवाही नस्लें होती है उनमें नागौरी, मालवी, कंगायम, अमृत महल, खिल्लारी, हरिकल, बच्चौर, खेरीगढ़, पंवार, बरगुर, केनकता, गंगातीरी आदि नस्लें आती हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्न में से द्विप्रयोजनी गाय है। तो हमारे ऑप्शन है option A Thar Parkar, option B Kankrej, option C Haryana, option D उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में सही आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। थार पारकर, कांकरेज, हरियाणा ये हैं जो गाय की द्विप्रयोजनी नस्लों के अंदर आती है। इसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं जो राठी, अंगोला और मेवाती है ये भी द्विप्रयोजनी नस्लों के अंदर आती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, भेड़ों के पालन पोषण एवं विकास पर निम्न में से किसका प्रभाव पड़ता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए वर्षा, ऑप्शन बी आर्द्रता, ऑप्शन सी तापक्रम, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में सही आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। भेड़ों के जो पालन पोषण पर वर्षा, आर्द्रता और तापक्रम सभी का प्रभाव पड़ता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो भेड़ों के लिए शुष्क तथा शीतोष्ण जो वातावरण है यह सबसे उपयुक्त माना जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, निम्न में से भारवाही गाय की नस्ल है। तो हमारे ऑप्शन है option A Nagauri, option B Malvi, option C Rathi, option D है ए व बी दोनों। क्वेश्चन नंबर 67 में सही आंसर है ऑप्शन डी ए व बी दोनों, जो कि भारवाही नस्लें नागौरी और मालवी ये गाय की भारवाही नस्लें हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो राठी है ये गाय की द्विप्रयोजनी नस्ल है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, दिकाजी गाय की नस्ल जो मथुरा के कोसी में पाई जाती है। तो हमारे ऑप्शन है option A Mewati, option B Rathi, option C Angora, option D Kankrej. Question number 23 में सही आंसर है ऑप्शन ए मेवाती, जो दिकाजी गाय की नस्ल है यह मथुरा के कोसी में पाई जाती है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो मेवाती है यह मथुरा का कोसी क्षेत्र है वहाँ पर पाई जाती है, ये मैंने आपको बता दिया। साथ ही साथ जो राठी है यह अलवर के अंदर पाई जाती है और जो अंगोला है यह आंध्र प्रदेश में पाई जाती है और जो कांकरेज है ये गुजरात के कच्छ में पाई जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, गाय की नाड़ी गति प्रति मिनट होती है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए 40 से 45, ऑप्शन बी 68 से 80, ऑप्शन सी 42 से 60, ऑप्शन डी 120 से 160। क्वेश्चन नंबर 24 में सही आंसर है ऑप्शन सी 42 से 60। जो गाय की नाड़ी गति प्रति मिनट होती है उसकी स्पीड 42 से 60 होती है। साथ ही साथ मैं आपको जो भैंस की जो नाड़ी गति प्रति मिनट होती है वह 68 से 80 होती है और जो सॉरी स्टूडेंट जो 68 से 80 होती है ये भेड़ की नाड़ी गति होती है और जो 40 से 45 होती है ये भैंस की नाड़ी गति होती है। और मैंने आपको गाय की 42 से 60 बता दी और साथ ही साथ जो 120 से 160 होती है ये मुर्गी की नाड़ी गति प्रति मिनट होती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, पंजाब के गुरुदासपुर से किस नस्ल की बकरी की उत्पत्ति हुई है? तो हमारे ऑप्शन है option A Beetal, option B Marwari, option C Nagauri, option D Malvi. Question number 25 में सही आंसर है option B Marwari. Question number 25 का सही आंसर होने वाला है option B, sorry option A जो बीटल है ये इसका जो उत्पत्ति स्थल है ये पंजाब का गुरदासपुर है। और साथ ही साथ इस नस्ल की जो बकरियां हैं ये अमृतसर, पटियाला तथा मलेरकोटला क्षेत्र के अलावा ये पाकिस्तान के आसपास क्षेत्रों में भी पाई जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, गुजरात के कच्छ के रण क्षेत्र में पाई जाने वाली गाय की नस्ल है। तो हमारे ऑप्शन है option A Tharparkar, option B Gir, option C Nagauri, option D है राठी। क्वेश्चन नंबर 26 में सही आंसर है ऑप्शन ए थार पारकर, जो कि गुजरात के कच्छ के रण के क्षेत्र में पाई जाने वाली गाय की नस्ल है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो थार पारकर गाय है इसका जो मूल स्थान है यह पाकिस्तान का सिंध प्रदेश का जो थार पारकर क्षेत्र है वह माना जाता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, निम्न में से कौन सी नस्ल मालपुरा व रेम्बुले मेरिनो के संकरण से विकसित की गई है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए कराकुल, ऑप्शन बी अविकालीन, ऑप्शन सी अविवस्त्र, ऑप्शन डी है चोकला। क्वेश्चन नंबर 27 में सही आंसर है ऑप्शन बी, जो अविकालीन है यह जो नर रेम्बुले और मेरिनो जो भेड़ है, सॉरी जो भेड़ रेम्बुले नस्ल है ये तो मादा, और जो मेरिनो भेड़ का नर है उससे। क्वेश्चन नंबर 27 में सही आंसर है ऑप्शन बी अविकालीन। अविकालीन जो नस्ल है यह है जो रेम्बुले नस्ल के मेरिनो जो नर और जो मालपुरा नस्ल की भेड़ का मादा है उसके संकरण से तैयार की गई है और इनको जो तैयार किया गया है वह अविका नगर मालपुरा टोंक के अंदर तैयार किया गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, तांबे जैसी लालिमा लिए बादामी रंग की भैंस की नस्ल है। तो हमारे ऑप्शन है option A Murrah, option B Bhadawari, option C Jafarabadi, option D है सूरती। क्वेश्चन नंबर 28 में सही आंसर है ऑप्शन बी भदावरी, जो कि तांबे जैसी लालिमा लिए बादामी रंग की भैंस की नस्ल है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इसके जो सींग होते हैं वो चपटे और मोटे तथा पीछे की ओर मुड़कर ऊपर अंदर की ओर मुड़े हुए होते हैं। तो चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, जैसलमेरी किस पशु की नस्ल है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए गाय, ऑप्शन बी बकरी, ऑप्शन सी भैंस, ऑप्शन डी है ऊंट। क्वेश्चन नंबर 29 में सही आंसर है ऑप्शन डी, जो जैसलमेरी है वह ऊंट की नस्ल है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इसे रेगिस्तान का जहाज, ऊंट को रेगिस्तान का जहाज भी कहा जाता है और इसमें जो ऊंट की राजस्थान में पाई जाने वाली प्रमुख नस्लें है वह बीकानेरी, मेवाड़ी और जैसलमेरी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, गलत युग्म कौन सा है? तो एक तरफ पशु दे रखे, दूसरी तरफ नस्ल दे रखी है। ऑप्शन ए ऊंट, सामने दे रखा है मेहसाना, ऑप्शन बी है भेड़, सामने दे रखा है चोकला, ऑप्शन सी है गाय, सामने दे रखा है गिर, ऑप्शन डी है भैंस, सामने दे रखा है रावी। हमें इनमें से गलत कथन का चुनाव करना है या गलत युग्म को लेना है। तो हमारा सही आंसर होने वाला है ऑप्शन ए ऊंट, जो सामने मेहसाना दे रखा है, क्योंकि जो मेहसाना होती है यह भैंस की नस्ल होती है। ऊँट की बीकानेरी, मेवाड़ी और जैसलमेरी होती है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, मालपुरा नस्ल की भेड़ें राजस्थान के किन जिलों में पाई जाती है? तो हमारे ऑप्शन है option A Tonk, option B Sawai Madhopur, option C Jaipur, option D उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में सही आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। जो मालपुरा नस्ल की भेड़ें वह राजस्थान के टोंक, सवाई माधोपुर और जयपुर जिलों के अंदर पाई जाती है। साथ ही साथ जो मालपुरा नस्ल है ये अजमेर, भीलवाड़ा, बूंदी जिलों के सीमांत क्षेत्रों के में भी पाई जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, हरियाणा गाय किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो हमारे ऑप्शन है option A Rohtak, option B Alwar, option C Bharatpur, option D उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू से क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में सही आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। हरियाणा गाय जो रोहतक, अलवर और भरतपुर क्षेत्र में पाई जाती है। साथ ही साथ ये अजमेर, भीलवाड़ा, बूंदी जिलों के सीमांत क्षेत्रों में भी पाई जाती, सॉरी साथ ही साथ ये जो नस्ल है ये हिसार, करनाल, गुड़गांव, दिल्ली, पंजाब में भी पाई जाती है। और ये जो नस्ल है ये राजस्थान के भरतपुर, अलवर के साथ हरियाणा से जो लगे हुए क्षेत्र है उनमें भी पाई जाती है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, कराकुल भेड़ का उत्पत्ति स्थान है। तो हमारे ऑप्शन है option A Madhya Asia, option B Europe, option C Japan, option D है अफ्रीका। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में सही आंसर है ऑप्शन ए मध्य एशिया, जो कि कराकुल भेड़ का उत्पत्ति स्थान माना जाता है। और मैं आपको बता दूं यह मध्य एशिया में ईरान, इराक, अफगानिस्तान, दक्षिण अफ्रीका तथा पश्चिमी यूरोप के कुछ भागों में भी पाई जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है question number thirty four, black diamond कहा जाता है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए गाय, ऑप्शन बी घोड़े, ऑप्शन सी भैंस, ऑप्शन डी है ऊंट। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का सही आंसर है ऑप्शन सी भैंस। भैंस को जो कि ब्लैक डायमंड कहा जाता है। और साथ ही साथ राजस्थान में जो भैंसों की संख्या है ये बारह पॉइंट सत्तर मिलियन है। और जो भारतीय भैंसें होती है इन्हें जल भैंसें कहा जाता है तथा जो विदेशी भैंसें होती है इन्हें दलदली भैंसें कहते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, भैंस किस कुल का पशु है? तो हमारे ऑप्शन है option A Bovidae, option B Corvidae, option C Lagenidae, option D है बुबेलिस। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में सही आंसर है ऑप्शन ऑप्शन ए भैंस जो है बोविडी कुल का तो पशु है और जो इसका वैज्ञानिक नाम है वह बुबेलिस है। और साथ ही साथ मैं आपको यह बता दूं, जो भैंस होती है इसकी दो नस्लें होती है, एक तो होती है जो देसी नस्ल या भारतीय नस्ल, एक होती है विदेशी नस्ल। और जो भारतीय नस्ल होती है उसे जल भैंस कहते हैं, जो विदेशी नस्ल होती है उसे दलदली भैंस कहा जाता है। और जिनका जो जीनस होता है वह सिनरेसस होता है। स्टूडेंट चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। स्टूडेंट अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आपको न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलने में आसानी रहे। इस चैनल पर आपको जो पशु परिचर का पार्ट बी और पशु परिचर का पार्ट ए दोनों करवाए जा रहे हैं। ये टॉप क्वेश्चन सीरीज के माध्यम से आपका तो संपूर्ण टॉपिक कंप्लीट करवाए जा रहे हैं। अगर आप इन टॉप क्वेश्चन सीरीज के माध्यम से अपनी पशु परिचर तैयारी का आकलन करना चाहते हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आप आसानी से अपनी तैयारी का आकलन कर सकें। साथ ही साथ ये जो क्वेश्चंस हैं ये आपके एग्जाम लेवल को देखकर बनाए गए हैं, साथ ही साथ इनसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा रहने वाली है। तो फटाफट से चैनल सब्सक्राइब करिए और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, भेड़ की चोकला नस्ल की प्रमुख विशेषता है। तो हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए इस भेड़ का शरीर सुगठित होता है, ऑप्शन बी इस भेड़ के चेहरे का रंग प्राय भूरा या काले रंग का होता है, ऑप्शन सी इसके कान व पूंछ मध्यम आकार के होते हैं, ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में सही आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, जो कि भेड़ की चोकला नस्ल की प्रमुख विशेषताएं होती है। इसका जो शरीर होता है सुगठित होता है, साथ ही साथ चेहरे प्राय भूरा या काले रंग का होता है। चेहरे का जो रंग होता है इसके कान व पूंछ मध्यम आकार के होते हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इसकी जो भेड़ें होती हैं उनमें दस प्रतिशत जो भेड़ें होती हैं उनका मुंह सफ़ेद भी होता है और ये भेड़ें होती हैं वह सींग रहित होती हैं, इनमें सींग नहीं पाया जाता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, मोंटगोमरी जिला किस प्रजाति के लिए मूल स्थान है? तो हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए सिंधी गाय, ऑप्शन बी साहिवाल गाय, ऑप्शन सी है मालवी गाय, ऑप्शन डी है राठी गाय। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन में सही आंसर है ऑप्शन बी साहिवाल गाय, जो कि मोंटगोमरी जिला की जो साहिवाल गाय है उसका मोंटगोमरी जिला जो प्रजाति का मूल स्थान माना जाता है। और मैं आपको बता दूं यह जिला जो कि पाकिस्तान के अंदर पड़ता है। साथ ही साथ जो मालवी है ये मालवा क्षेत्र मध्य प्रदेश के अंदर पड़ता है और जो राठी गाय है इसका अलवर राजस्थान मूल स्थान माना जाता है। तो चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, फुर्तीली व लंबा सफर तय करने वाली भेड़ की नस्ल है। तो हमारे ऑप्शन है option A Marwari, option B Chokla, option C Jaisal Malpura, option D है जैसलमेरी। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट में सही आंसर है ऑप्शन ए मारवाड़ी, जो कि फुर्तीला व लंबा सफर तय करने वाली भेड़ की नस्ल है। आपको बता दूं इस नस्ल का जो शरीर सुंगठित व मजबूत, कद मध्यम होता है, चेहरा काला होता है, कान छोटे होते हैं, पूंछ छोटी होती है, मध्यम लंबाई की होती है और रेगिस्तानी व पहाड़ी दोनों क्षेत्रों में ये मारवाड़ी नस्ल की जो भेड़ है ये पाई जाती है और ये अन्य भेड़ों की तुलना में ज़्यादा स्वस्थ होती है और ये ठंडे व गर्म मौसम को सहन करने की शक्ति इनमें अधिक होती है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है question number thirty nine, Holstein Jersey व नागौरी किस पशु की नस्ल है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए भैंस, ऑप्शन बी गाय, ऑप्शन सी बकरी, ऑप्शन डी है भेड़। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में सही आंसर है ऑप्शन बी गाय। गाय की जो होलिस्टिंग और जर्सी और नागौरी नस्लें हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं गाय की इनके अलावा थार पारकर और राठी नस्ल और गिरबी है। और जो बकरी है इसकी है जमुनापुरी, बीटल, टोगनबर्ग और बारबरी। और जो भेड़ है उसकी है मगरा, चोकला, मेरिनो, कराकुल। और भैंस की आपको मैं बता दूं मुर्रा, सूरती, रावी, भदावरी और मेहसाणा है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, भेड़ की किस नस्ल का नाम उसके प्राप्ति स्थान के नाम पर रखा गया है? तो हमारे ऑप्शन है option A Chokla, option B Jaisalmeri, option C Karakul, option D इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी में सही आंसर है ऑप्शन ऑप्शन बी, जो जैसलमेरी भेड़ की नस्ल है इसका नाम उसके उत्पत्ति स्थान पर ही रखा गया है। ये जैसलमेर के अलावा जो जोधपुर व बाड़मेर जिलों की सीमाओं पर भी पाई जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, लंबी पूंछ जिसका अंतिम भाग गुच्छेदार व सफेद होता है भैंस की किस नस्ल की विशेषता है? तो हाँ तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए नीली, option B Murrah, option C Jafarabadi, option D है मेहसाना। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन में सही आंसर है ऑप्शन बी मुर्रा। जो मुर्रा भैंस होती है उसकी लंबी पूंछ, अंतिम भाग गुच्छेदार व सफ़ेद होता है। साथ ही साथ इस भैंस की जो नस्लों के माथे, चेहरे, थूथन व पैरों पर सफ़ेद चिन्ह होते हैं और ये पशु मध्यम आकार के खुरदरे सींग व भारी सिर वाले होते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, भारत में सबसे ज़्यादा बकरियां कहाँ पाई जाती है? तो हमारे ऑप्शन है Uttar Pradesh, option B Madhya Pradesh, option C Rajasthan, option D है बिहार। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू में सही आंसर है ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश में भारत में सबसे ज़्यादा बकरियां पाई जाती हैं। और जो उत्तर प्रदेश में इनकी संख्या थी वह बयालीस लाख बयालीस हज़ार नौ सौ चार थी और राजस्थान के अंदर थी वह इक्कीस पॉइंट छियासठ मिलियन थी। और वैसे उन्नीसवीं पशु गणना के अनुसार भारत में बकरियों की कुल जनसंख्या है वह है एक सौ पैंतीस पॉइंट सत्रह मिलियन। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, गिर, थार पारकर, राठी व जर्सी प्रजातियां हैं। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए गाय, ऑप्शन बी भैंस, ऑप्शन सी बकरी, ऑप्शन डी है भेड़। क्वेश्चन नंबर 43 में सही आंसर है ऑप्शन ए गाय। गिर, थार पारकर और राठी और जर्सी प्रजातियां गाय की है। और भैंस की आपको मैंने बताई दी है, मुर्रा होती है, सूरती होती है, रावी होती है, भदावरी होती है, मेहसाणा होती है। बकरी की जमुनापुरी, बीटल, टोगनबर्ग और बारबरी होती है। और भेड़ की जो मगरा, चोकला, मरीनो, कराकुल होती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44, भेड़ की कौन सी वर्ण संकरित नस्ल केंद्रीय भेड़ व ऊन अनुसंधान संस्थान अविका नगर द्वारा विकसित की गई है? मैं आपको बता दूं ये ऊन अनुसंधान संस्थान अविका नगर जो कि टोंक मालपुरा के अंदर पड़ता है। और हमारे ऑप्शन है option Avivastra, option B merino, option C Jaisalmeri, option D है मारवाड़ी। क्वेश्चन नंबर 44 में सही आंसर है ऑप्शन ए अभिवस्त्र, जो कि भेड़ की वर्ण संकरित नस्ल है और ये अनुसंधान संस्था अविका नगर टोंक के अंदर विकसित की गई है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45, निम्न में से गलत सुमेलित है। तो हमारे ऑप्शन है option A brown Swiss Switzerland, option B Ayrshire Scotland, option C Holstein Denmark, option D है short horn England. Question number 45 में सही आंसर है ऑप्शन सी होलिस्टिन डेनमार्क, जो कि गलत सुमेलित है। आपको बता दूं जो होलिस्टिन जो होलिस्टिन नस्ल है ये डेनमार्क की न होकर हॉलैंड की है। तो स्टूडेंट ये थे राजस्थान पशु परिचर के पार्ट बी पशुपालन विज्ञान से टॉप 45 क्वेश्चंस। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। चैनल पर आप नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में आपको नोटिफिकेशन फटाफट मिल जाएगा, जिससे आप अपनी तैयारी कंटिन्यू रख पाएंगे। साथ ही साथ वीडियो अच्छी लग रही है तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स को जरूर शेयर करिए, ताकि वो आपके साथ साथ वो भी आप अपनी पशु परिचर तैयारी का आकलन टॉप क्वेश्चन सीरीज के माध्यम से काफ़ी शानदार तरीके से कर पाए। ये टॉप क्वेश्चन सीरीज आपके एग्जाम लेवल को ध्यान में रखकर ही बनाई गई है, जिससे आपके इनसे एग्जाम में क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा रहने वाली है। तो स्टूडेंट वीडियो देखने के लिए thank you. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर।